hindi Cinema जगत की दिग्गज एक्ट्रेस Hema Malini अपने बेबाक अंदाज के लिए खूब मशहूर है। हाल ही में Hema Malini ने एक इंटरव्यू दिया है, जहां उन्होंने एक फिल्म मेकर के काले सच से पर्दा उठाया है। Hema Malini ने हाल ही में एक इंटरव्यू दिया है, जहां Hema Malini ने बताया कि किस तरह से एक director उनकी साड़ी के pallu से पिन हटवाना चाहता था। हेमा जी ने कहा, वो किसी तरह का सीन शूट करना चाहता था। मैं हमेशा अपनी साड़ी में पिन लगा कर रखती हूँ। एक्ट्रेस ने बताया कि जब उनसे कहा गया कि पिन निकालने के लिए, तो उन्होंने बोला साड़ी नीचे गिर जाएगी। इस पर उन्हें जवाब मिला कि हम यही चाहते हैं। Hema Malini ने साथ ही खुलासा किया कि पहले उन्हें ही सत्यम शिवम सुंदरम ऑफर की गई थी, ये जानते हुए कि वो ऐसी film नहीं करेगी। Hema Malini ने बताया कि rajkapoor उनके पास आए और film के बारे में बताया। Hema Malini ने कहा कि तब rajkapoor ने उनसे कहा था, ये ऐसी film है जिसे तुम नहीं करोगी, लेकिन वो एक्साइटेड है कि वो इसे करे। उन्होंने अपनी पूरी बात कहते हुए कहा कि उस दौरान उनकी मां भी साथ में बैठी थी, तो उन्होंने नाराजगी में अपना सिर ना में हिला दिया था।